namaskar doston, मैं हूं गजेंद्र। दोस्तों आज का जो video है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के video में मैं आपको बताऊंगा जीन्स की ऑल्टर कैसे की जाती है। दोस्तों जीन्स की ऑल्टर करने के काफ़ी सारे तरीके हैं और हर किसी का अपना एक अलग तरीका है, लेकिन जिस तरीके से मैं आपको जीन्स की ऑल्टर करना बताऊंगा बहुत सिंपल तरीका है और एक सिलाई में जीन्स ऑल्टर हो जाएगी। और इतनी finishing से मैं ऑल्टर करूंगा दोस्तों कि आपको पता भी नहीं लगेगा कि आपने जीन्स की ऑल्टर की है। यानी कि जिस तरीके से कंपनी से पैंट आती है सेम इसी तरीके से आपको पैंट लगेगी, लगेगा ही नहीं कि आपने ऑल्टर किया है। वो तो बहुत ही डिटेल में एक एक चीज़ बताऊंगा, आप video को पूरा देखिए। अगर आपको video हमारा पसंद आ जाता है तो दोस्तों आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूँ। अब दोस्तों करते हैं video स्टार्ट। दोस्तों video स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। जीन्स की हम जब अल्टर करते हैं तो ये वाली जो पट्टी होती है नीचे की, ये बहुत अहम होती है। यानी कि ये वाली जो पट्टी है इसी से ही जीन्स का लुक आता है। यदि हम जीन्स को सिंपली काट के फोल्ड कर देंगे तो उससे दोस्तों लुक नहीं आता और बहुत गंदी लगती दिखने में। अच्छा लुक आएगा, हम इस पट्टी को कट करके इसी को जोड़ेंगे। और दूसरी बात दोस्तों, इसके अंदर मोटे धागे से सिलाई लगी हुई है। घरों के अंदर अमूमन मोटा धागा नहीं होता, तो हम क्या करेंगे, ये वाली सिलाई भी नहीं खोलेंगे, यानी कि पट्टी को कट कर कर इस तरीके से जोड़ेंगे कि ये लगेगा ही नहीं हमने अल्टर किया है। अब करना क्या दोस्तों, सबसे पहले पैंट को इस तरीके से खोल लेना। ये देखिएगा, इसकी जो मुझे लंबाई कंप्लीट तैयार चाहिए वो चाहिए सैंतीस इंच, यानी कि थर्टी सेवन। अब इसकी लंबाई देखिए दोस्तों कितनी है, अब इसकी लंबाई फोर्टी टू है। तो आपको सिंपली क्या करना है, ये देखिएगा सैंतीस इंच में निशान लगा लेना है सिंपल इस तरीके से। इस निशान को आप बड़ा कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। अब आपको क्या करना है, जितनी भी पैंट की आपको लंबाई कंप्लीट तैयार चाहिए आपको उस जगह निशान लगा लेना है। जैसे कि मुझे सैंतीस इंच पे चाहिए तो मैंने सैंतीस पर निशान लगा लिया है। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, यदि हमको पट्टी नहीं जोड़नी होती, सिर्फ अंदर फोल्ड करना होता, तो हम क्या करते हैं, लंबाई सैंतीस इंच है तो एक से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा और लेते अंदर फोल्ड होने के लिए। लेकिन मैं वापस यही पट्टी लगाऊंगा तो क्या करना है, जितनी लंबाई चाहिए मैंने नाप लिया सैंतीस इंच। अब सिंपली सैंतीस इंच पर मैं करूँगा इसकी कटिंग। एक पाँचा कट गया दोस्तों हमारा। अब इस वाले में क्या करना है, इसको इसके ऊपर रखना है इस तरीके से सिंपली, और आपको निशान लगा लेना है। अब इसकी भी कटिंग कर देनी है। तो दोस्तों पैंट की कटिंग हमने कर दी है। अब ये वाले जो कपड़े हैं आपको क्या करना है, अब ये वाली जो पट्टी है इसकी कटिंग करनी है, और करने के इस तरीके से, ये देखिएगा मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। ये पट्टी के आधे इंच ऊपर से हमको इसकी कटिंग करनी है इस तरीके से। देखिए मैं कटिंग कैसे करता हूँ।
तो दोस्तों जिस तरीके से मैंने इस वाले पट्टी की कटिंग की है, सेम आपको इसकी भी इस तरीके से कटिंग कर लेनी है। तो दोस्तों दोनों पट्टियों की मैंने कटिंग कर ली है। अब इसमें अच्छी फिनिशिंग देने के लिए हम क्या करेंगे, इस पट्टी की करेंगे इंटरलॉक इसके चारों तरफ और इसकी भी, और ऐसे ही मैं करूँगा इसकी। यदि आपके पास में दोस्तों इंटरलॉक नहीं है तो आप पास में किसी टेलर की दुकान से करवा सकते हो, क्योंकि इंटरलॉक की मशीन हर घर में अवेलेबल नहीं होती है। तो मैं इनकी इंटरलॉक कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँ किस तरीके से जोड़ते हैं। तो दोस्तों देखिएगा, इंटरलॉक मैंने इनको कर लिया है, इसको भी कर लिया है और इसको भी कर लिया है। अब ये पट्टी इसके अंदर जोड़ने किस तरीके से, एक चीज़ बता दो, गौर से समझिएगा। ये वाली जो इसकी सिलाई है और इस पट्टी की सिलाई है, ये हमेशा इस तरीके से मिलनी चाहिए। अब आपको क्या करना है, इस तरीके से पकड़िए इसको और देखिए, ये वाली सिलाई तो मिल रही है लेकिन ये वाली सिलाई नहीं मिल रही। इसमें ये वाली सिलाई यहाँ पर है और इसमें पट्टी के पीछे की तरफ है, यानी कि ये पट्टी इसमें लगेगी और ये लगेगी इसमें। ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों, पट्टी मिला के ही आपको लगाना है। ये देखिए, ये इसमें मिल गई और ये मिल गई इसमें, फाइनल हो गया। ये तो इसकी है और ये इसकी है। अब इनको जोड़ना किस तरीके से, पैंट को इस तरीके से रखना है आपने, पट्टी को करना इस तरीके से, ठीक है दोस्तों, और इसको इस तरीके से डालना पैंट को इसके अंदर, ये देखिएगा, और ये आपको सिलाई मिला देनी है आपस में इस तरीके से, और बिल्कुल जड़ में यहाँ पर पट्टी के आपको राउंड में सिलाई लगानी है। ये सिलाई किस तरीके से लगेगी मैं आपको मशीन पे बताता हूँ। दोस्तों देखिए, इसको मैंने इस तरीके से डाला इसके अंदर, पैंट को इस तरीके से, और देखना मैं सिलाई दोस्तों किस तरीके से जड़ में लगाऊंगा, बिल्कुल इस तरीके से किया। मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। इस तरीके से पकड़ना है और बिल्कुल जड़ में यहाँ पे सिलाई लगानी है आपको। तो दोस्तों सिलाई मैंने लगा ली है, मैंने इस तरीके से सिलाई लगाई थी। अब क्या होगा, ये वाला जो मार्जिन है ये ऊपर की तरफ चला जाएगा और पट्टी नीचे की तरफ आ जाएगी। और दोस्तों देखिए कितनी फिनिशिंग से, कितनी सफाई से मैंने इसकी अल्टर की है। ये वाली जो सिलाई थी इसके अंदर मैंने ये भी नहीं उधेड़ी है, पट्टी को काट के वापस से जोड़ दिया है। कितना अच्छा इसके अंदर लुक आ रहा है, इसमें पता भी नहीं लग रहा कि हमने इसके अंदर अल्टर करा है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको अच्छी तरीके से प्रेस कर लेंगे थोड़ा जमा के, तो इसमें बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा। ये देखिए इस तरीके से, और जिस तरीके से मैंने इस वाली पट्टी को जोड़ा है और सेम मैंने इस वाली पट्टी को भी इसमें जोड़ लिया है। ये देखिएगा, आप सिर्फ इसमें प्रेस करेंगे तो बहुत अच्छे इसका लुक आ जाएगा, एकदम पहनने लायक हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की video. मैं उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आया होगा। अगर आपको video हमारा पसंद आया है तो दोस्तों video को लाइक कीजिएगा एंड कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you so much.